हेलो दोस्तों, लर्न विद टेक्नोलॉजी चैनल में स्वागत है आप सभी का। उम्मीद करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आठ बड़ी अपडेट के बारे में। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें सो दैट आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलती रहे। तो दोस्तों, जो फर्स्ट नोटिफिकेशन यहाँ पे रहने वाली है वो एच पी एस एस सी की ओर से आई हुई है और यहाँ पे जो 19 जून 2021 को, 19 छः 2021 को यहाँ पे रिटन स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए शेड्यूल जारी किया था, तो वो जो है रद्द कर दिया गया, ठीक है। आप यहाँ से देख सकते हैं। और जो भी यहाँ पे बताया हुआ कि अब जो इन परीक्षाओं के इन परीक्षाओं के लिए योग्य अभ्यर्थियों को डायरेक्ट इवैल्यूएशन के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है, इवैल्यूएशन के लिए बुलाया जाएगा। तो इसका जो शेड्यूल होगा वो वेब, वेबसाइट पर अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप पोस्ट कोड देख सकते हैं और पोस्ट का नाम भी देख सकते हैं कि किस पोस्ट कोड के लिए यहाँ पे जो शेड्यूल है वो रद्द कर दिया गया है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं 908 पोस्ट कोड और उसके अलावा यहाँ पे 909, 910 और 905 पोस्ट कोड के लिए जो है रिटन स्क्रीनिंग टेस्ट का शेड्यूल जो है वो कैंसिल कर दिया गया, ठीक है। इनके एग्ज़ाम जो थे यहाँ पे बताए हुए थे किस किस डेट को होने थे, ठीक है। आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर। तो जो नेक्स्ट अपडेट यहाँ पे रहने वाली है वो है यहाँ पे अकाउंटेंट की पोस्ट के लिए और पोस्ट कोड जो है आठ सौ अठानवे रहने वाला, ठीक है। यहाँ पे बताया हुआ कि जो आपका ये रिटन एग्ज़ाम होने वाला है वो होगा 5 अगस्त 2021 को इवनिंग सेशन में। और यहाँ पे जो है आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के लिए जो है आर एंड पी रूल के हिसाब से डॉक्यूमेंट मेंशन किए हुए हैं। तो दोस्तों आपके पास ये जो है एसेंशियल डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, ठीक है, अगर आप इस टेस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ये यहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। बीकॉम होनी चाहिए, आपकी नॉलेज होना चाहिए कंप्यूटर एप्लीकेशन में, ठीक है, ये आपका सब कुछ आपको होना चाहिए, ठीक है। और अगर आप आपकी जो है मैट्रिकुलेशन और प्लस टू जो है हिमाचल प्रदेश के किसी भी स्कूल या इंस्टीट्यूशन से हुई है तो आप जो है इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। एज आपकी अठारह से पैंतालीस साल होनी चाहिए और ये एक एक दो हज़ार इक्कीस से काउंट की जाएगी। यहाँ नंबर ऑफ पोस्टों की बात करें तो एक वैकेंसी एस सी अनरिजर्व्ड के लिए है और एक जो है ई डब्ल्यू एस के लिए, ठीक है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर। तो जो नेक्स्ट अपडेट यहाँ पे रहने वाली है वो है forensic services scientific assistant chemistry and toxicology, ठीक है, पोस्ट कोड 902। तो इसके लिए जो है रिटन एग्जाम 6 अगस्त 2021 को इवनिंग सेशन में होगा और यहाँ भी इनके लिए जो है एसेंशियल जो मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है यहाँ पे बताई हुई है, ठीक है, आप चेक कर सकते हैं।
सेकंड क्लास आपकी मास्टर डिग्री होनी चाहिए forensic science from the recognised university और इंस्टीट्यूशन। और मैं जो है आपका यहाँ पे और में भी बताया हुआ है क्या इसके अलावा आपके पास या तो ये होना चाहिए या ये होना चाहिए, ठीक है। और इसके बाद आपकी टेंथ प्लस टू होनी चाहिए इस पोस्ट के लिए, ठीक है, हिमाचल प्रदेश के किसी भी स्कूल से। तो एज अठारह से पैंतालीस रहेगी और पोस्ट की बात करें तो एस सी अनरिजर्व के लिए एक पोस्ट है, ठीक है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर। तो जो नेक्स्ट अपडेट रहने वाली है वो यहाँ पे रहने वाली है आपकी फार्मासिस्ट की पोस्ट के लिए एलोपैथी की, ठीक है। और पोस्ट कोड जो है आठ सौ चौरानवे, ठीक है। यहाँ पे जिन लोगों ने अप्लाई किया हुआ था इस पोस्ट के लिए, तो यहाँ पे कुछ कैंडिडेट्स के नाम बताए हुए हैं, रोल नंबर बताया हुआ है। तो इन्हें जो है अपने जो इनकी एलिजिबिलिटी है उसकी स्पॉट में इनको जो है अपने डॉक्यूमेंट्स सबमिट करने को कहा गया है। और ये डॉक्यूमेंट रहने वाले हैं, या तो आपको हिमाचल बोनाफाइड हिमाचली सर्टिफिकेट जमा करवाना होगा, या तो आपको certificate of passing matric and plus two, या तो आपको टेंथ और प्लस टू का सर्टिफिकेट भेजना पड़ेगा जो आपने टेंथ और प्लस टू हिमाचल प्रदेश के किसी भी स्कूल या इंस्टीट्यूशन से की हुई हो, ठीक है। और यहाँ पे इनका ईमेल एड्रेस जो है ये रहने वाला है, ठीक है, triple S V H P at the rate N I C dot in, ठीक है। तो ये आपको तीन दिन के अंदर अंदर भेजना है। वैसे तो यहाँ पे डेट जो है छब्बीस जुलाई की डाली हुई है, लेकिन वेबसाइट पे जो है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे दो जुलाई को सॉरी दो अगस्त को जो है ये आज की डेट को अपलोड हुआ है, ठीक है। तो आप यहाँ से अपने नाम देख सकते हैं अगर आपने भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई किया हुआ था। इसमें टोटल पचास कैंडिडेट्स की जो है लिस्ट लगाई गई है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर। तो जो आपकी नेक्स्ट अपडेट यहाँ पे रहने वाली है वो पोस्ट है यहाँ पे जूनियर इंजीनियर की इलेक्ट्रिकल की पोस्ट कोड आठ सौ उनतीस, ठीक है। इसमें भी यहाँ पे इसका एग्ज़ाम जो है आठ अगस्त 2021 को होगा मॉर्निंग सेशन में। और यहाँ पे जो है इस टेस्ट के लिए मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भी बताई हुई है आर एंड पी रूल के हिसाब से, ठीक है। आप यहाँ से देख सकते हैं, ये पूरी डिटेल यहाँ पे बताई हुई है, आप यहाँ से पूरा पढ़ सकते हैं। एज अठारह से पैंतालीस रहेगी, ठीक है। ये आपको ऑफिशियल वेबसाइट से भी मिल जाएगी पूरी पीडीएफ। तो यहाँ पे हम पोस्टों की बात करें तो टोटल 156 पोस्टें आपकी रहने वाली हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट अपडेट की ओर बढ़ते हैं। तो जो आपकी नेक्स्ट अपडेट यहाँ पे रहने वाली है, rejection list जारी की है फार्मासिस्ट एलोपैथी की पोस्ट को के लिए पोस्ट कोड आठ सौ चौरानवे के लिए, ठीक है। जिन लोगों ने यहाँ पे पेमेंट नहीं की थी और जिनका फॉर्म जो था वो कंप्लीट नहीं था, तो उनको जो है यहाँ पे कमीशन के द्वारा रिजेक्ट कर दिया गया। आप अपने यहाँ से रोल नंबर, एप्लीकेशन आईडी और अपना नाम देख सकते हैं। यहाँ पे हम टोटल कैंडिडेट्स की बात करें तो इसमें टोटल जो कैंडिडेट्स रहने वाले हैं वो हैं आपके 970, ठीक है, 970 कैंडिडेट जो हैं यहाँ पे रहने वाले हैं, ठीक है। तो बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की ओर।
तो नेक्स्ट अपडेट जो है आपकी यहाँ पे रोल नंबर वाइज लिस्ट जारी की है इवेल्युएशन शेड्यूल के लिए, जो कि आपका 15 मार्क्स का रहने वाला है। और ये रहने वाला आपका स्टेनोटाइपिस्ट की पोस्ट के लिए और पोस्ट कोड जो है वो सेवन डबल फाइव है, ठीक है, सात सौ पचपन। तो यहाँ पे इन्होंने एप्लीकेशन आईडी, रोल नंबर और नेम, कैंडिडेट नेम के हिसाब से यहाँ पे शेड्यूल जारी किया है और डेट ऑफ एग्जाम इवेल्युएशन का भी यहाँ पे बताया हुआ है, 9 अगस्त से जो है आपका इवेल्युएशन होगा, ठीक है, 9 अगस्त की यहाँ पे डेट मेंशन की हुई है। तो यहाँ पे हम टोटल कैंडिडेट्स की बात करें तो फोर्टी वन कैंडिडेट्स की जो है यहाँ पे लिस्ट लगाई गई है और इनका शेड्यूल जो है 9 अगस्त को रखा गया है, ठीक है, आप पूरा देख सकते हैं। तो बढ़ते हैं लास्ट अपडेट की ओर। तो जो यहाँ पे लास्ट अपडेट रहने वाली है ये Himachal Pradesh public service commission की ओर से आई है, ठीक है, HPPSC की ओर से आई है। और यहाँ पे पर्सनैलिटी टेस्ट के लिए जो है शेड्यूल जारी किया गया है। आप यहाँ से पोस्ट वाइज देख सकते हैं, ठीक है। फर्स्ट पोस्ट जो है आपकी यहाँ पे बताई हुई है works manager in HRTC under the department of transport. तो इनका जो पर्सनैलिटी टेस्ट होगा वो 23 अगस्त से लेकर 25 अगस्त 2021 को होगा। उसके बाद लेक्चरार का है यहाँ पे, ठीक है, A S H chemistry in the department of technical education, तो उनका जो है तेईस अगस्त को होगा इंटरव्यू। और यहाँ पे जो लेक्चरार है H A S H mathematics और ये डिपार्टमेंट है आपका टेक्नि टेक्निकल एजुकेशन का, इनका जो है 24 अगस्त को होगा। उसके बाद यहाँ पे फोर्थ पे है आपका horticulture development officer in the department of horticulture, ठीक है, तो इनका 25 अगस्त को होगा। उसके बाद यहाँ पे लेक्चरार की पोस्ट है, ठीक है, इन आयुष डिपार्टमेंट, यहाँ से आप देख सकते हैं अगत तंत्रा, ठीक है, इनका जो है 23 अगस्त को होगा। और उसके बाद जो है लेक्चरर की पोस्ट है, ठीक है, शरीर क्रिया इन आयुष डिपार्टमेंट, इनका 24 अगस्त को होगा। और लास्ट जो है आपका लेक्चरर शरीर रचना इन आयुष डिपार्टमेंट, तो इनका जो है 25 अगस्त को रखा गया है, ठीक है। यहाँ पे इनके जो है कॉल लेटर इनको जो इनकी साइट पे अवेलेबल हो जाएंगे। और फर्दर जो है ना मोबाइल और जो आपका ईमेल आईडी दिया हुआ है उस पर भी अपलोड कर दिए जाएंगे, ठीक है। आपने इंस्ट्रक्शन पूरी पढ़ लेनी है यहाँ से कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट से। तो दोस्तों ये थी आज की बड़ी अपडेट्स। तो आई I think कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी बड़ी अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।